इस वीडियो में हम लोग अर्थशास्त्र चैप्टर संख्या 16 जिसका नाम है आय का चक्रीय प्रवाह, के प्रमुख लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्नों पर परिचर्चा करेंगे। पहला प्रश्न है, आय के चक्रीय प्रवाह से आप क्या समझते हैं? आपका उत्तर होगा, आय एक प्रवाह है। उत्पादन साधनों के स्वामी केवल साधन पूर्तिकर्ता नहीं, वरन ये साथ साथ उपभोक्ता भी होते हैं। अतः वे साधनों से अर्जित आय को उपभोग पर व्यय करते हैं। इससे व्यावसायिक फर्मों को वस्तुओं और सेवाओं की बिक्री से आय प्राप्त होती है, जिसको वह पुनः वस्तुओं और सेवाओं के पुनः उत्पादन के लिए उत्पादन के साधनों पर व्यय करते हैं। यही क्रम चक्रीय प्रवाह कहलाता है। दूसरे शब्दों में, आय का चक्रीय प्रवाह घरेलू फर्म एवं घरेलू परिवारों के बीच भुगतानों एवं प्राप्तियों के प्रवाह है। अगला प्रश्न है, आय के चक्रीय प्रवाह के कारण अथवा सिद्धांत को लिखें। आपका उत्तर होगा, आय के चक्रीय प्रवाह दो सिद्धांतों अथवा कारणों पर आधारित है। नंबर एक, किसी भी विनिमय प्रक्रिया में विक्रेता अथवा उत्पादक उतनी ही मात्रा, उतनी ही मुद्रा की को प्राप्त करता है जितना क्रेता या उपभोक्ता व्यय करता है। दूसरा सिद्धांत है कि वस्तुओं तथा सेवाएँ, वस्तुएँ तथा सेवाएँ विक्रेताओं से क्रेताओं की ओर एक दिशा में प्रवाहित होती हैं, जबकि इन वस्तुओं और सेवाओं के लिए मौद्रिक भुगतान विपरीत दिशा में अर्थात क्रेता से विक्रेता की ओर प्रवाहित होती है। अगला प्रश्न है, वास्तविक प्रवाह क्या है? वास्तविक प्रवाह क्या है या वास्तविक प्रवाह से आप क्या समझते हैं? आपका उत्तर होगा, परिवारों से फर्म को साधन सेवाओं एवं फर्मों से परिवारों को वस्तुओं या सेवाओं का जो प्रवाह होता है उसे ही वास्तविक प्रवाह के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है, मौद्रिक प्रवाह क्या है? आपका उत्तर होगा, फर्म से परिवारों को साधन सेवाओं के बदले मौद्रिक भुगतान और परिवारों से फर्मों को वस्तुओं व सेवाओं के बदले मौद्रिक भुगतान के रूप में जो चक्र चलता है वही मौद्रिक प्रवाह कहलाता है। अगला प्रश्न है, आय के चक्रीय प्रवाह के दो क्षेत्रीय मॉडल पर प्रकाश डालें। आपका उत्तर होगा, आय का चक्रीय प्रवाह के दो क्षेत्रीय मॉडल में अर्थव्यवस्था के केवल दो क्षेत्रों जैसे घरेलू क्षेत्र तथा उत्पादक क्षेत्र के बीच होने वाले चक्रीय प्रवाह का अध्ययन किया जाता है।
अगला प्रश्न है, आय के चक्रीय प्रवाह के तीन क्षेत्रीय मॉडल पर प्रकाश डालें। आय के चक्रीय प्रवाह के तीन क्षेत्रीय मॉडल पर प्रकाश डालें। आपका उत्तर होगा, आय के चक्रीय प्रवाह के तीन क्षेत्रीय मॉडल के अनुसार अर्थव्यवस्था में तीन क्षेत्र होते हैं, परिवार क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र और सरकार। इस मॉडल में सरकार के क्रियाकलाप पर क्रियाकलाप भी आय की प्रवाह को प्रभावित करता है। सातवां प्रश्न होगा, आय के चक्रीय प्रवाह के चार क्षेत्रीय मॉडल पर प्रकाश डालें। आपका उत्तर होगा, आय की चक्रीय प्रवाह के चार क्षेत्रीय मॉडल खुली अर्थव्यवस्था को प्रदर्शित करती है। चार क्षेत्रीय मॉडल के अंतर्गत परिवार क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, सरकारी क्षेत्र एवं संपूर्ण विश्व को शामिल किया गया है। इसे चित्र के द्वारा निरूपित किया जा सकता है। आठवां प्रश्न है, आय का रिसाव से आप क्या समझते हैं? आय के रिसाव से आप क्या समझते हैं? उत्तर होगा, उत्पादन के साधन अपनी समस्त आय को, उत्पादक अपने समस्त आय को देश में उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं पर व्यय नहीं करता, तो इसे आय का रिसाव कहा जाता है। दूसरे शब्दों में आय का रिसाव आय का वह भाग है जो आय के चक्रीय प्रवाह में वापस खर्च नहीं किए जाते और प्रवाह से बाहर कर दिया जाता है। अगला प्रश्न है, आय का अंतःक्षेपण क्या है? आय का अंतःक्षेपण क्या है? उत्तर होगा, आय का अंतःक्षेपण आय में होने वाली वह वृद्धि है जो चक्रीय प्रवाह में बाहर से किसी और किसी और स्रोत द्वारा होती है। अगला प्रश्न है दसवां नंबर, आय के चक्रीय प्रवाह के महत्व को लिखें। आपका उत्तर होगा, आर्थिक विश्लेषण के दृष्टि से अर्थव्यवस्था में आय के चक्रीय प्रवाह का बड़ा ही महत्वपूर्ण स्थान है, जो इस प्रकार है। राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाने में, अर्थव्यवस्था की कार्यप्रणाली की जानकारी में, मौद्रिक नीति के निर्धारण में, राजकोषीय नीति को जानने में, असंतुलन की समस्या के समाधान में, आय तथा रोजगार सिद्धांत के प्रतिपादन में, अंतर्राष्ट्रीय व्यापारिक नीतियों के निर्माण में, उत्पादन, आय तथा व्यय के बीच समानता स्थापित करने में। और ग्यारहवां नंबर प्रश्न है, वास्तविक प्रवाह एवं मौद्रिक प्रवाह में अंतर लिखें। आपका उत्तर होगा, वास्तविक प्रवाह में वस्तुओं और सेवाओं का आपसी विनिमय होता है, जो मुद्रा का प्रयोग विनिमय हेतु नहीं किया जाता है, जबकि मौद्रिक प्रवाह में वस्तुओं और सेवाओं का विनिमय मुद्रा से किया जाता है तथा यह अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों में लागू होता है। तो ये रहा आज के क्लास का महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। धन्यवाद।